सब्सक्राइब करिए HiFi Study चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल HiFi Study पे। दोस्तों आज के जो वीडियो होने वाली है वो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं यहां पर पंचम प्रश्न पत्र जो कि साथियों आपका होता है, ठीक है, पंचम प्रश्न पत्र जो कि आपका सामाजिक अध्ययन क्या होता है, यहाँ पर आपके पूर्णांक जो होते हैं पचास नंबर का होता है, जिसमें साथियों आपको पच्चीस नंबर तो अनिवार्य रूप से लाने ही लाने होते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए लेकर के आया हूँ deled btc 2nd semester परीक्षा 2017 का प्रीवियस ईयर का पेपर लेके आया हूँ। प्रीवियस ईयर का पेपर लेके आया हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पर जैसा कि आपको पता है सामाजिक अध्ययन, वर्तमान भारतीय समाज, प्रारंभिक शिक्षा, ये आपके 50-50 नंबर के होते हैं, जिनमें से आपको 25 नंबर तो अनिवार्य रूप से लाने होते हैं। अगर 25 नंबर नहीं लाते हैं तो आपको पता ही क्या हो जाता है, बैक लग जाता है। जी हाँ साथियों, ठीक है। तो यहाँ पर हम अच्छे से अच्छे अपनी तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर इससे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके बनने वाले हैं, लगभग दो क्वेश्चन दो नंबर के तो आपके बनने ही वाले हैं, तो इसको आप लोग जरूर देखिएगा। साथ में दोस्तों ये पीडीएफ आपको मैं दे दूंगा, ठीक है, बिल्कुल भी आप टेंशन मत लीजिएगा, बिल्कुल भी ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड हो जाएगी। जो भी साथी टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किए हैं फटाक से टेलीग्राम को जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेंगे। अब यहाँ से दोस्तों हम लोग बात करते हैं यहाँ पर कि जो इसके इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं वो दिए गए कि सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, प्रत्येक प्रश्न के निर्धारित अंक प्रश्न के सम्मुख दिए गए हैं। दूसरा हो जाएगा कि इस प्रश्न पत्र में तीन प्रकार के प्रश्न हैं। पहला वस्तुनिष्ठ प्रश्न हो जाएगा, प्रश्नों के सही विकल्प छांट कर अपनी उत्तर का पुस्तिका में लिखें। अति लघु उत्तरीय और प्रश्न जो है लगभग इनको हमको 25 शब्दों में बयां करना है इनके आंसर, और लघु उत्तरीय के हमको लगभग पचास सॉरी पचहत्तर शब्दों में। लेकिन आपको इनको बिल्कुल भी नहीं ध्यान देना है, इनको आपको बिल्कुल भी नहीं देना है। अगर इनमें ध्यान देने में पड़ेंगे तो कोई भी कोई हमारा क्वेश्चन होता है जो सिर्फ और सिर्फ साथियों एक लाइन का होता है, तो उसमें हम कहाँ से बढ़ा के पच्चीस शब्दों में करेंगे, तो इस वजह से इस पर आपको बिल्कुल भी नहीं ध्यान देना। आप सोचो यहाँ से हम लोग चलते हैं अपने बहुविकल्पी पे, जो कि बहुविकल्पी आपको पता है दोस्तों कितने नंबर का होता है, एक एक नंबर के होते हैं बहुविकल्पी, जो कि हमारे पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं बहुविकल्पी के। क्लियर हो गया ना, पंद्रह क्वेश्चन आपके बहुविकल्पी के पूछे जाते हैं। टोटल आपके जो क्वेश्चन होते हैं, क्वेश्चनों की जो टोटल संख्या होती है वो दोस्तों होती है चालीस। यह साथियों चालीस क्वेश्चन आपके पूरे के पूरे इसमें आते हैं। जो कि दोस्तों यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया कि महमूद गजनबी ने सोमनाथ के मंदिर पर कब आक्रमण किया था, एक हज़ार इक्कीस या बाईस में, या उन्नीस सौ बाईस तेईस में, या एक हज़ार तेईस चौबीस में, एक हज़ार पच्चीस छब्बीस में। तो दोस्तों यहाँ पर जैसा कि आपको पता, थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत यहाँ पर यह है कि एक हज़ार ईस्वी, एक हज़ार ईस्वी, एक हज़ार ईस्वी ज़्यादा को इंडिकेट कर रहा है, जो कि यहाँ पर दोस्तों उन्नीस सौ बाईस का कोई मतलब ही नहीं है, उन्नीस सौ बाईस का कोई मतलब ही नहीं है। यानी दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा दूसरा हो जाएगा एक हज़ार तेईस चौबीस ईस्वी। ऑप्शन नंबर किसके साइड चला जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड के साइड चला जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ से बनता है हमारा द्वितीय नंबर, दूसरा नंबर वो भी हमारा दोस्तों दो एक नंबर का पूछा जाता है कि तराइन के मैदान में, तराइन के मैदान में मोहम्मद गौरी का किस राजा के साथ युद्ध हुआ, तो जयपाल के साथ हुआ था, जयचंद के साथ हुआ था, आनंदपाल के साथ हुआ था, पृथ्वी चौहान के साथ हुआ था। तो सेकंड नंबर के जितने भी साथी, बहुत बढ़िया, जितने भी साथी हमारे ऑप्शन नंबर फोर्थ दे रहे हैं ऑप्शन, इन सभी का इतना आंसर एकदम करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पृथ्वीराज चौहान हो जाएगा हमारा राइट आंसर, ठीक है साथियों। बहुत इंपॉर्टेंट प्रीवियस पेपर है ये साथियों, सभी साथी पीडीएफ को जरूर जरूर ले लेंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर दिया गया है दोस्तों, अगला प्रश्न दिया गया कि गुलाम वंश का प्रथम सुल्तान था। गुलाम वंश का प्रथम सुल्तान इल्तुतमिश था, गयासुद्दीन बलबन था, कुतुबुद्दीन ऐबक था, रजिया सुल्तान था। तो यहाँ पर जितने भी साथी हमारे दे रहे हैं, जितने भी साथी हमारे दे रहे हैं, थर्ड का थर्ड दे रहे हैं, ऑप्शन नंबर थर्ड दे रहे हैं कुतुबुद्दीन ऐबक, उन सभी का आंसर एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर हमारा बनता है जो कि दिया गया है कि गयासुद्दीन बलबन दिल्ली का शासक बना था। ये भी दोस्तों क्वेश्चन एक नंबर का पूछा जाएगा। गयासुद्दीन बलबन जो दिल्ली का शासक बना था साथियों, ठीक है, ये जो शासक बना था ये बना था दोस्तों बारह सौ छाछठ में, बारह सौ छाछठ में, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर्थ के साइड चला जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर्थ के साइड चला जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर हम लोग देखते हैं, पाँच नंबर दिया गया है, ये भी दोस्तों एक नंबर का है क्वेश्चन। दिल्ली में लोदी वंश की स्थापना की थी बहलोल लोदी ने की थी, सिकंदर लोदी ने की थी, इब्राहिम लोदी ने की थी या संग्राम सिंह ने की थी। दोस्तों यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूं, जितने भी यहाँ से आपके लगभग पंद्रह क्वेश्चन तो आपके बहुविकल्पी से कंप्लीट हो जाएंगे। आपको लाना कितने हैं, अगर आपकी अच्छी तैयारी नहीं, आप डर रहे हैं बैक आने से, तो आपको भैया पच्चीस नंबर लाना है, जो कि पंद्रह नंबर तो कंफर्म है आपके बहुविकल्पी से कंफर्म हो जाएंगे, क्योंकि कितने सारे बहुविकल्पी मैं आपको बता दूंगा, अगर ध्यान से पढ़ेंगे आप लोग तो कंफर्म है। पंद्रह नहीं कंफर्म होगा तो चौदह तो जरूर से जरूर कंफर्म हो जाएंगे। अब जब यहाँ से चौदह कंफर्म हो गए तो ये मान के चलिए आपके दो दो नंबर के आते लघुत्तरीय क्वेश्चन, वहाँ से आपके जैसे चार क्वेश्चन कर लिए, चार क्वेश्चन चार दूनी आठ हो गया, यानी कितना हो गया, आठ हो गया, क्लियर हो गया ना। तो आप आराम से अपने नंबर को गेन कर सकते हो, आप आराम से अपने नंबर को गेन कर सकते हो। उसके बाद आपका चार नंबर आप मान लीजिए लघु उत्तरीय से ले आते हैं, बस हो गया काम आपका, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा संग्राम सिंह। अब अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सॉरी संग्राम सिंह ने दिल्ली का, दिल्ली में लोधी वंश का स्थापना की थी, किसने की थी दोस्तों? यहाँ पर की थी बहलोल लोधी ने की थी यार, बहलोल लोधी ने की थी। ऑप्शन नंबर ए के साइड चला जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए के साइड। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर देखते हैं छह नंबर, ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट दिया गया दोस्तों यहाँ पर कि तालीकोट का युद्ध हुआ था सन पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था, सन पंद्रह सौ अड़सठ में हुआ था, सन पंद्रह सौ साठ में हुआ था या सन पंद्रह सौ नब्बे में हुआ था। तो जितने भी साथी हमारे दे रहे हैं आंसर, जितने भी साथी दे रहे हैं कि तालीकोट का युद्ध हुआ था, जी हाँ साथियों तालीकोट का जो युद्ध हुआ था वो सिक्स नंबर का हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सन उन्नीस सर पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था, पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर दिया गया है कि विजयनगर साम्राज्य की शासन व्यवस्था में राज्य को कितने प्रांतों में बांटा गया है। तो राज्य को दोस्तों यहाँ पर बांटा गया था, कितने प्रांतों में बांटा गया था, यहाँ पर दस प्रांतों में बांटा गया था। ऑप्शन नंबर ए के साइड दस प्रांत हो जाएंगे। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ देखते हैं कि पृथ्वी का आकार सभी को पता है यार, ये तो क्वेश्चन हो ही नहीं सकता, किसी से गलत हो ही नहीं सकता है। पृथ्वी का आकार किस तरह का है दोस्तों, गोल यहाँ पर है, ठीक है, गोल आकार है, ठीक है, एक नंबर के ये भी क्वेश्चन आ गया। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी देख सकते हो, यहाँ पर जो नेक्स्ट प्रश्न दिया गया है वो दिया गया नौ नंबर, यानी अगला प्रश्न दिया गया है कि भारत में ग्रीष्मकालीन वर्षा का मुख्य कारण है। भारत में ग्रीष्मकालीन वर्षा का मुख्य कारण क्या है? मानसूनी हवाएं, चक्रवात, व्यापारिक हवाएं या फिर दोस्तों पछुआ हवाएं। तो यहाँ पर दोस्तों जो हमारा होता है यानी ग्रीष्मकाल यानी ठंडी के काल में, ठंडी के मौसम में जब बारिश हो जाती है दोस्तों, तो उसका सबसे बड़ा कारण यही होता है दोस्तों चक्रवात।
ठीक है, चक्रवात होता है उसका सबसे बड़ा कारण, ऑप्शन नंबर ए के साइड। अगला दोस्तों देखते हैं, यहाँ पर दिया गया कि संविधान लागू किया गया, तो संविधान दोस्तों यहाँ पर कब लागू किया गया, तो ये तो सभी को पता है, दस का दो हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा, सन उन्नीस सौ पचास में लागू किया गया था, ठीक है, उन्नीस सौ पचास में। अगला हो जाएगा हमारा प्रश्न कि सेल्यूकस तथा चंद्रगुप्त मौर्य के बीच युद्ध हुआ था। सेल्यूकस और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच जो युद्ध हुआ था साथियों वो कब हुआ था, तो दोस्तों वो जो हमारा युद्ध हुआ था, यानी जो सेल्यूकस और चंद्रगुप्त के बीच युद्ध हुआ था वो हुआ था दोस्तों तीन सौ पाँच ईसा पूर्व में, ठीक है दोस्तों, कब हुआ था, तीन सौ पाँच ईसा पूर्व में हुआ था। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर बारह नंबर बनता है कि मौर्य साम्राज्य का अंतिम सम्राट कौन था, तो मौर्य साम्राज्य का जो अंतिम सम्राट था दोस्तों अशोक, कुणाल, बृहद्रथ या पुष्यमित्र। तो ये तो सभी को पता है, अभी कल के वीडियो में मैंने आप सभी को अच्छे से बताया था जब मौर्य साम्राज्य पूरा पढ़ाया था, ठीक है, उसमें भी मैंने आपको अच्छे से बताया था। तो यहाँ पर बारह का थर्ड हो जाएगा, बृहद्रथ हो जाएगा, ठीक है। इन्होंने शासनकाल सिर्फ और सिर्फ दो तक की, दो साल तक किया था, दो साल तक किया था, ठीक है, छियासी सॉरी सतासी से लेकर के छियासी तक ईस्वी तक बस। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा कि गुप्त संवत का प्रारंभ वर्ष है, तो गुप्त संवत का जो प्रारंभ वर्ष है वो हो जाएगा हमारा तीन सौ उन्नीस ईसा पूर्व, तो तीन सौ उन्नीस ईस्वी, तीन सौ उन्नीस ईस्वी हो जाएगा हमारा राइट आंसर। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपके पीडीएफ के लिए यहाँ पर मैंने उत्तरमाला भी इंक्लूड कर दिया, जिससे आपको कोई भी दिक्कत ना हो, आप आसानी से पीडीएफ में उत्तरमाला भी ढूंढ सकते हो। अगला हो जाएगा हमारा चौदह नंबर हो गया दास दासावतार मंदिर। दशावतार मंदिर जो है वो भूमरा में है, खजुराहो में है, देवगढ़ में है या भीतर गांव में है। तो यहाँ पर चौदह नंबर के जितने भी साथी हमारे दे रहे हैं देवगढ़, ऑप्शन नंबर सेकंड के साइड चला जाएगा, चौदह का सेकंड हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों लिखा ही है चौदह का सेकंड, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आ, मैंने इंक्लूड कर दिया, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर पंद्रह नंबर हो जाएगा कि पाल वंश की स्थापना किसने की, तो धर्मपाल ने की थी, लक्ष्मण सेन ने की थी, गोपाल ने की थी, देवपाल ने की थी। तो यहाँ पर दो, दोस्तों हो जाएगा, वहाँ पर हो जाएगा गोपाल वंश, ठीक है, गोपाल ने की थी पाल वंश की स्थापना, ऑप्शन नंबर थर्ड के साइड चला जाएगा। अब यहाँ से दोस्तों जो हमारे स्टार्ट होते हैं वो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं, यानी कि दोस्तों अति लघुत्तरीय प्रश्न हमारे स्टार्ट होते हैं, ये भी दोस्तों दो एक एक नंबर के पूछे जाते हैं, जैसा तो एक एक नंबर के पूछा जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों हो जाएगा कि चंदेलों के दो प्रसिद्ध नगरों के नाम बताए, तो चंदेलों के दो प्रसिद्ध नगर कौन कौन से, पहला हो जाएगा खजुराहो, दूसरा हो जाएगा पालकोटो। अब खजुराहो के बारे में देख लेते हैं, यानी खजुराहो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले का एक नगर है। कहाँ का है दोस्तों, मध्य प्रदेश का है, एमपी का है। और यह, यह चंदेलों की प्राथमिक राजधानी थी। यह क्या थी, चंदेलों की जो प्राथमिक राजधानी थी। खजुराहो में विश्वविख्यात चंदेल युगीन कलात्मक सौंदर्य से परिपूर्ण मंदिर है। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा पालकोटो। पालकोटो क्या है, पालकोटो और किलों के बारे में हम कुछ ज़्यादा जानकारी है, ठीक है, हमें कुछ ज़्यादा जानकारी है। कौन सी जानकारी है कि मुंगेर तथा, मुंगेर तथा उनसे भले उनसे लगे भागलपुर, पटना तथा गया के हिस्से या हिस्सों के पाल युग के किले रक्षित स्थल मिलते हैं। ठीक है, रक्षित स्थल मिलते हैं। गंगा के दक्षिण मुंगेर का प्रसिद्ध किला था ये। कौन सा था? ठीक है, कौन सा किला था? लखी लखीसराय लखीसराय जयनगर का किला था। अगला प्रश्न दोस्तों सत्रह नंबर हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपके तो चौदह नंबर पंद्रह नंबर तो आपके कंप्लीट हो गए बहुविकल्पी से। अब यहाँ से दोस्तों देखते हैं, यहाँ से दोस्तों देखते हैं ये कि यहाँ पर कितने हमारे क्वेश्चन जो बनते हैं वो अति लघुत्तरी के बनते हैं। ठीक है, कितने क्वेश्चन हमारे ऐसे होते हैं जो साथियों अति लघुत्तरी के बनते हैं। तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूँ यहाँ पर पंद्रह से लेकर के तीस क्वेश्चन तक, ठीक है, पंद्रह से लेकर के तीस क्वेश्चन तक आपके अति लघुत्तरी बनते हैं, यानी पंद्रह क्वेश्चन आपके अति लघुत्तरी भी बनते हैं। उसके बाद दोस्तों दस नंबर आपके जो बनते हैं वो बनते हैं किस कौन से, दस क्वेश्चन जो आपके बनते हैं वो लघुत्तरी के बनते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा क्वेश्चन हमारा हो जाएगा कि राजपूत काल के चार प्रमुख कवियों के नाम बताइए। तो राजपूत काल के चार प्रमुख कवि कौन कौन से हो जाएगा? राजपूत राजा साहित्य प्रेमी और विद्वानों के आश्रयदाता थे। तो इनके जो चार प्रमुख कवि थे वो उसमें से पहले हो जाएगा जयदेव हो जाएगा, चंदबरदाई हो जाएगा, कल्हड़ हो जाएगा और श्रीहर्ष हो जाएगा। जयदेव जो बंगाल के राजा लक्ष्मण सेन के राज्य कवि थे, उन्होंने गोल गोविंद की रचना की थी। चंदबरदाई क्या है? चंदबरदाई जो अपने आश्रयदाता पृथ्वीराज की प्रशंसा में पृथ्वीराज रासो की रचना कर दी थी। उसके बाद यहाँ पर कल्हण ने राजतरंगिणी की रचना की थी। उसके बाद श्री हर्ष ने नैषध चरित्र की रचना की थी। ये हो जाएंगे इनके प्रमुख चार कवि। नेक्स्ट हमारा हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर अठारह नंबर की भोजपत्र किसकी रचना है? तो दोस्तों अगर आपको बताया गया कि पच्चीस शब्दों में आपको बयां करना है, पच्चीस शब्दों में आपको बयां करना है, तो यहाँ पर भोजपत्र किसकी रचना है? तो भोजपत्र बल्लाल की रचना है। बस आपको इतना लिख देना। अब इसमें आप कहाँ से पच्चीस नंबर, अब आगे क्वेश्चन में कुछ पूछा नहीं गया है तो आप इसमें आप कहाँ से पच्चीस शब्द जोड़ दोगे, हमें ये बताइए। आप इसमें कहाँ से पच्चीस शब्द जोड़ दोगे? बिल्कुल नहीं जोड़ पाओगे ना। इसी वजह से मैं कहता हूँ कि उनमें पचहत्तर पे और आपको पच्चीस पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा नेक्स्ट प्रश्न हो जाएगा कि प्रयाग प्रशस्ति के रचयिता कौन थे? तो प्रयाग प्रशस्ति के रचयिता जो थे वो दोस्तों प्रयाग प्रशस्ति चंद्रगुप्त सॉरी समुद्रगुप्त द्वारा कौशाम्बी से समुद्रगुप्त द्वारा लाए गए इस अशोक स्तंभ पर खुदी हुई है। क्लियर? यानी प्रयाग प्रशस्ति गुप्त राजवंश के सम्राट समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हर्षसेन द्वारा लिखित लेख है। क्लियर? अब यहाँ से दोस्तों बीस नंबर हमारा क्वेश्चन बनता है कि मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। किसने की थी इसकी स्थापना? चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। किस नंबर हमारा क्वेश्चन बनता है दोस्तों यहाँ पर कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने शासनकाल में किन दो मस्जिदों का निर्माण कराया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने दो मस्जिद, फ़क ए ऐबक ने दिल्ली में और कुब्बत उल इस्लाम यानी विष्णु मंदिर के स्थान पर, विष्णु मंदिर के स्थान पर करवाया था इन्होंने, तथा अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा संस्कृत विद्यालय के स्थान पर यानी नामक मस्जिदों का निर्माण करवाया था इन्होंने, इसके स्थान पर करवाया था। क्लियर? अब यहीं से दोस्तों बाईस नंबर हमारा जो प्रश्न बनता है वो बनता है कि सल्तनत काल में राज्य का सर्वोच्च अधिकारी या पदाधिकारी कौन होता है? तो सल्तनत काल में सर्वोच्च पदाधिकारी अधिकारी वजीर या प्रधानमंत्री जिसे कहते हैं, वजीर कहते थे।
ठीक है, ये होता था। सल्तनत काल में चार प्रमुख होते थे, वजीर प्रधानमंत्री और दीवान ए आरिज, दीवान ए ईशा और दीवान ए रसालत, ठीक है, ये होते थे। नेक्स्ट हमारा दोस्तों यहाँ पर जो प्रश्न बनता है तेईस नंबर कि हम नदियों के अपरदन से वी आकार की घाटी किस आकार में बदल जाती है, वी आकार की घाटी किस आकार में बदल जाती है, तो उत्तर में हो जाएगा कि हम हिम नदियों की, क्लियर, हिम नदियों के अपरदन से वी आकार की घाटी यू आकार में बदल जाती है, क्लियर। अब यहाँ पर नेक्स्ट हो जाएगा हमारा चौबीस नंबर की वाष्पीकरण से आप क्या समझते हो, तो उत्तर हो जाएगा कि सौर विकिरण द्वारा महासागरों, नदियों, जलाशयों के जल जल का गर्म होकर वो जलवाष्प में बदलने की प्रक्रिया वाष्पीकरण कहलाती है। वायुमंडल में पहुंचकर यह जलवाष्प अन्य गैसों के साथ मिल जाती है। अगला यहाँ पर प्रश्न हो जाएगा कि सूर्याभिताप किसे कहते हैं, ये भी दोस्तों एक नंबर का पूछा जाएगा, सूर्याभिताप किसे कहते हैं। जो भी साथी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो जल्दी से सभी साथी भाई वीडियो को लाइक कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करेंगे दोस्तों, ठीक है। सूर्याभिताप किसे कहते हैं, यानी सूर्य की जो ऊर्जा पृथ्वी की सतह तक पहुँचती है उसे सूर्याभिताप कहते हैं और यह ऊर्जा लघु छोटी छोटी ऊर्जा तरंगों के रूप में आती है और इस ऊर्जा का कुछ भाग वायुमंडल में विद्यमान जलवाष्प, ओजोन तथा अन्य गैस अवशोषित कर देती हैं। कुछ भाग, कुछ अन्य भाग बादल आदि वापस शून्य में परिवर्तित कर देते हैं। कुछ मिलाकर इसका 35% भाग परावर्तित होकर अंतरिक्ष में विलीन हो जाता है। अगला हो जाएगा हमारा 26 नंबर हो जाएगा साथियों यहाँ पर कि मूल अधिकार किस पर बल देते हैं, तो मूल अधिकार यानी भारतीयों के लिए नागरिक अधिकार सुनिश्चित करते हैं और सरकार को व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अतिक्रमण करने से रोकने रोकने के साथ नागरिकों के अधिकारों की समाज द्वारा अतिक्रमण से रक्षा करने का दायित्व भी राज्य सरकार पर डालने पर बल देता है मूल अधिकार, ठीक है। मूल अधिकार ये होता है राज्य सरकारों पर बल डालने का अधिकार करता है। नेक्स्ट हमारा हो जाएगा कि अर्थ अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण प्रमुख रूप से किन दो आधारों से करते हैं, किन दो आधारों से करते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो आप लोग कि अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण यानी विकास के आधार पर और राज्य के हस्तक्षेप के आधार पर। अब विकास के आधार पर दो प्रकार से किया जाता है, अल्प विकसित और विकसित, और राज्य के समाजवादी और पूंजी पूंजीवादी, दो प्रकार से किया जाता है राज्य हस्तक्षेप के आधार पर। नेक्स्ट हमारा दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा प्रश्न 28 नंबर हो जाएगा कि उत्पादन क्या है, यानी अर्थशास्त्र में उत्पादन औद्योगिक प्रतिष्ठानों द्वारा वस्तुओं, सामानों या सेवाओं को निर्मित करने की प्रक्रिया को कहते हैं। और उत्पादन का उद्देश्य ऐसी वस्तुएं और सेवाएं बनाना है जिनकी मनुष्यों को बेहतर जीवन यापन के लिए आवश्यकता होती है। उत्पादन भूमि, पूंजी और श्रम को संयोजित संयोजित करके किया जाता है, इसलिए ये उत्पादन के कारक होते हैं। अब यहीं पर बात कर लेते हैं दोस्तों कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था, तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो हुआ था उन्नीस सौ छियासी को लागू हुआ था, उन्नीस सौ छियासी को लागू हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न हो जाएगा कि भारत किस गोलार्ध में है, तो भारत उत्तरी तथा पूर्वी गोलार्ध में है, ठीक है, उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में है, उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में है। इसी वजह से दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा कि पूरब के साइड, पूरब का साइड जो होता है हमको कोने पे दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि उत्तर और पूरब जो, जो सूर्य उगता है वो उत्तर और पूरब के बीच में उगता है। क्लियर? यानी कभी पूरा का पूरा वो पूरब में नहीं उगता है। क्यों नहीं उगता है? क्योंकि यही कारण है कि जो भारत है वो यहाँ से हम लोग जो भारत में हैं वो उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में है दोस्तों। ठीक है, अब यहाँ से दोस्तों जो हमारे स्टार्ट होते हैं वो स्टार्ट होते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न, यानी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस। ये क्वेश्चन दोस्तों हमारे दो दो नंबर के पूछे जाते हैं और यहाँ से आपके दस क्वेश्चन होंगे, इकतीस से लेकर के चालीस तक आपके दस क्वेश्चन ऐसे होंगे जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। जी हाँ साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, दो दो नंबर आपको देखे जाएंगे। क्लियर? तो यहाँ से दोस्तों पहला क्वेश्चन जो हमारा बनता है वो बनता है कि चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु और बिंदुसार का राज्यारोहण किस सन में हुआ था? तो चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु उन्नीस दो हज़ार सॉरी दो सौ सत्तानवे ईसा पूर्व में, उम्र इकतालीस से बयालीस, श्रवणबेलगोला कर्नाटक में। क्यों हुआ था इसका आप लोग जवाब बताइएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा पूछा जाता है किस कारण हुआ था। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि बिंदुसार का राज्यारोहण हुआ था दो सौ अट्ठानबे से दो सौ बहत्तर ईसा पूर्व तक इनका हुआ था। नेक्स्ट हमारा हो जाएगा दोस्तों बत्तीस नंबर के चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नौ रत्नों में से किन्हीं चार का नाम लिखिए। तो उत्तर में हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर कि सम्राट विक्रमादित्य के नवरत्नों के नाम धन्वंतरी, छपड़क, अमर सिंह, शंख, बैताल, भट्ट और घटरपर्क, कालियाग, बहार मिहिर और वररुचि कहे जाते हैं कि ठीक है, ये कहे जाते हैं नवरत्न। उसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रश्न हो जाएगा कि विशाखा दत्त के द्वारा लिखित दो नाटकों के नाम लिखिए। तो विशाखा दत्त के द्वारा लिखित दो नाटक कौन कौन से? विशाखा दत्त के दो नाटक हो जाएंगे। मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन से संबंधित घटनाओं का उल्लेख किया है और देवी चंद्रगुप्तम से गुप्तवंशी शासक रामगुप्त के विषय में सूचनाएं प्राप्त होती हैं। अगला हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर thirty four number, thirty four number हो जाएगा राजपूत कालीन पूर्वी भारत के चार प्रमुख मंदिरों के नाम लिखिए, ये भी दो नंबर का हो जाएगा। तो राजपूत कालीन पूर्वी भारत के चार प्रमुख मंदिर कौन से हो जाएंगे? कौन? पहला हो जाएगा कोणार्क का सूर्य मंदिर, दूसरा हो जाएगा भुवनेश्वर का लिंगराज मंदिर, तीसरा हो जाएगा जगन्नाथपुरी का मंदिर, चौथा हो जाएगा उदयपुर में स्थित शिव मंदिर। पैंतीस नंबर हो जाएगा भूकंप किसे कहते हैं? भूकंप की तीव्रता नापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये। तो भूकंप कैसे कहते हैं? भूकंप दो शब्दों से मिलकर बना होता है, भूकंप, जिसका जिसका क्या होता है, जिसका सामान्य अर्थ पृथ्वी का कंपन, यानी जिस प्रकार किसी प्रकार किसी शांत जल में पत्थर फेंक, पत्थर का टुकड़ा फेंकने पर गोलाकार लहरें केंद्र से चारों ओर प्रवाहित होती हैं, उसी प्रकार सेम उसी प्रकार क्या होता है, भूगर्भ, भूगर्भ उद्गम भू केंद्र से भूकंप लहरें चारों ओर फैलती हैं। भूकंप की उत्पत्ति जिस स्थान पर होती है उसे भूकंप केंद्र कहते हैं। कहते हैं ना कि इस भूकंप का केंद्र कहाँ पर माना गया है, दिल्ली में माना गया है या कहीं माना गया है, कहाँ पर ये केंद्र था, कहाँ ज़्यादा तीव्र था भूकंप, कहाँ से उत्पन्न हुआ है। और भूकंप केंद्र के ठीक ऊपर जहाँ भूकंप की लहरों का अनुभव सर्वप्रथम किया जाता है उसे भूकंप अवधि भूकंप अवधि केंद्र कहते हैं। यानी यहाँ पर भूकंप अवधि केंद्र, यहाँ से कहाँ से भूकंप सबसे पहले दिखाई पड़ा, कहाँ से सबसे पहले जान पड़ा, कहाँ से सबसे पहले महसूस हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर भूकंप की तीव्रता नापने के लिए रिक्टर स्केल रिक्टर स्केल का प्रयोग किया जाता है। छत्तीस नंबर हो जाएगा अपशिष्ट किसे कहते हैं, डॉक्टर वर्षे, ठीक है। यहाँ पर क्या गया कि डॉक्टर वांसड़े ने अपनी पुस्तक में अपशिष्ट की बहुत ही सुंदर परिभाषा दी है। कौन सी दी है, यानी दिया यहाँ पर इन्होंने ये है कि किसी निर्माण से उत्पन्न नष्ट हुई खराब अथवा अतिरिक्त सामग्री कृषि तथा वानिकी से अलग की हुई वस्तुएं मनुष्य तथा पशुओं के आवासीय स्थानों से एकत्रित कूड़ा करकट जो स्थान विशेष से उपयोग होकर अथवा आंशिक उपयोग के बाद प्राप्त होता है, अपशिष्ट की परिभाषा में आता है। क्लियर हो गया ना, अपशिष्ट की परिभाषा में आता है। अगला हमारा दोस्तों प्रश्न हो जाएगा कि संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था और यह संविधान सभा द्वारा कब पारित किया गया। तो भारतीय संविधान के निर्माण में दो वर्ष ग्यारह में अठारह दिन का समय लगा था और भारतीय संविधान संविधान द्वारा संविधान सभा द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को एकीकृत किया गया। अड़तीस नंबर हो जाएगा कि मौलिक अधिकार किसकी निरंकुशता पर रोक लगाते हैं, तो उत्तर हो जाएगा मौलिक अधिकार सरकार की निरंकुशता पर रोक लगाते हैं। उनतालीस नंबर हो जाएगा यहाँ पर कि विकसित अर्थव्यवस्था एवं विकासशील अर्थव्यवस्था से आप क्या समझते हैं। तो विकसित हो जाता है दोस्तों कि इस प्रकार की अर्थव्यवस्था आर्थिक गतिविधियों एवं विकास के लिए एक बेहतर स्तर का प्रतिनिधित्व करती हैं। इस प्रकार की अर्थव्यवस्था में किसी सीमा या मापदंड का का निर्धारण करना कठिन हो कठिन है और इस प्रकार की अर्थव्यवस्था में देशों में यूएसए, जापान जैसे देश आते हैं। जापान जैसा कि आपको पता है विकसित देश है और हमारा जो भारत है वो विकासशील है, जिनकी नागरिकों के प्रति व्यक्ति आय उच्च और बेहतर जीवन के आधार पर विकसित देश कहा जाता है। उसके बाद विकासशील क्या होते हैं, यानी विकासशील दोस्तों यहाँ पर आते हैं कि इस प्रकार की अर्थव्यवस्था में ऐसे देश आते हैं जो अपनी पिछड़ी व्यवस्था से उच्च उच्च विकास की ओर प्रयासरत हैं, जैसे कि आपका आ जाता है भारत, ये हो जाता है। उसके बाद चालीस नंबर हमारा क्वेश्चन बनता है कि भारतीय अर्थव्यवस्था की तीन आधारभूत विशेषताएं लिखिए। तो भारतीय अर्थव्यवस्था की तीन आधारभूत विशेषताएं क्या हैं? कृषि पर निर्भरता, बेरोजगारी, निम्न आय का स्तर, ठीक है, ये हो जाएंगे इसकी भारतीय अर्थव्यवस्था की तीन आधारभूत विशेषताएं। तो दोस्तों आपके लिए बस इतने ही थे दोस्तों, यहाँ पर चालीस नंबर तक ही थे। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके परिवार का हिस्सा जरूर से जरूर बन जाए दोस्तों, ठीक है। और वीडियो को अगर लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देंगे। ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मैं प्रोवाइड कर दूंगा, बिल्कुल भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। टेलीग्राम पर यह पीडीएफ आपको प्रोवाइड हो जाएगी, सभी साथी वहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। तो आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के साथ। तब तक के लिए thank you so, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं फिर से नए नेक्स्ट वीडियो के साथ।